आज हम B.Com 1st Yr economics paper first का जो एक टॉपिक है Elasticity of Demand, जिसको मांग की लोच भी कहा जाता है और ये कई बार आपसे परीक्षाओं में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, तो इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि डिमांड क्या होती है, what is demand. तो हम जानते हैं क्योंकि आपने पहले भी प्रीवियस क्लासेस में इसके बारे में पढ़ा हुआ है, तो हम ये जानते हैं कि मांग किसी गुड्स की डिमांड का, गुड्स मतलब वस्तु, किसी भी वस्तु की डिमांड का रिलेशनशिप वस्तु की मांगी गई मात्रा या क्वांटिटी से दर्शाती है, है ना। इसी को ही मांग कहा जाता है। इसमें इम्पॉर्टेंट थिंग्स क्या है, इम्पॉर्टेंट बातें क्या है। सबसे पहली बात है कि किसी भी डिमांड में पर्टिकुलर टाइम होना चाहिए। जो जिस चीज़ की हम डिमांड कर रहे हैं वो एक पर्टिकुलर टाइम में मांगी जाना चाहिए। इसके साथ साथ उसके लिए पर्टिकुलर प्राइस का होना भी बहुत ज़रूरी है। हम देखते हैं बाज़ारों में जो सामान बिकता है उसके ऊपर लेबल लगा हुआ रहता है प्राइस का, और हर प्राइस के लिए, हर वस्तु के लिए अलग-अलग प्राइस जो है वो डिसाइड किया हुआ रहता है। तो हम जिस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं उसके लिए प्राइस का होना ज़रूरी है, एक पर्टिकुलर प्राइस होना चाहिए, वह वस्तु पर्टिकुलर प्लेस पर मिलनी चाहिए, है ना। तो इसके लिए ये ज़रूरी है। और इसके साथ साथ डिज़ायर्स ऑफ अ गुड्स, वस्तु की इच्छा। कोई भी व्यक्ति जब किसी वस्तु की डिमांड करता है तो ज़रूरी है कि उसके लिए व्यक्ति के पास इच्छा होनी चाहिए उसको यूज़ करने के लिए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि मांग क्यों आवश्यक है, तो ये बात आपको अभी यहाँ पर समझ में आ गई होगी। इसके साथ साथ हमें पता होना चाहिए कि लॉ ऑफ डिमांड या मांग का नियम क्या कहता है। मांग की लोच को समझने से पहले तो हम जानते हैं, क्योंकि प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा है कि लॉ ऑफ डिमांड जो है वो प्राइस और डिमांड के रिलेशनशिप को दर्शाने का काम करता है, कीमत और मांग के बीच के संबंध को। और ये संबंध कैसा होता है, विपरीत संबंध होता है, अपोजिट रिलेशनशिप होता है। और हम जानते हैं कि मांग प्राइस के बिना या मांग के बिना ये दोनों जो है एक सिक्के, एक सिक्के के दो पहलू हैं और दोनों एक दूसरे के बिना काम नहीं कर सकते। तो एक दूसरे के बिना ये कैसे हैं, मीनिंगलेस हैं, है ना। और दूसरी बात है ये दोनों जो हैं वो अपोजिट रिलेशनशिप को दर्शाने का काम कर रहे हैं। अब हम इस अपोजिट रिलेशनशिप को एक छोटे से डायग्राम के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। जब प्राइस बढ़ी हुई रहती है और जब प्राइस का लेवल जो है वो बढ़ा हुआ रहता है तो आप देख रहे हैं डिमांड जो होती है वो लेस देन होती है, वो कम हो जाती है। और जब भी किसी गुड्स का प्राइस जो होता है वो लेस देन होता है तो जो डिमांड होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो ये अपोजिट रिलेशनशिप जो है वो लॉ ऑफ डिमांड जो है दर्शाने का काम कर रहा है। और इसी बेस पर पूरा डिमांड जो है वो काम करता है। अब इसके बाद मेन चीज जो हमें आज पढ़नी है Elasticity of Demand. तो अब हम जबकि डिमांड के बारे में जान चुके हैं, उसके लॉ के बारे में जान चुके हैं, तो हमें पता है कि अब Elasticity of Demand क्या होती है कि वस्तु की डिमांड अदर इकोनॉमिक वेरिएबल्स जैसे, अदर इकोनॉमिक वेरिएबल्स मतलब अन्य आर्थिक जो चर हैं या जिसको हम इनकम को कह सकते हैं किसी व्यक्ति की, है ना, उसमें यदि चेंज आते हैं या परिवर्तन आते हैं तो किस तरीके से इनकम सेंसिटिविटी दर्शाती है। इनकम ज़्यादा या कम होने से डिमांड पर कुछ ना कुछ तो फर्क पड़ता होगा, कुछ ना कुछ तो चेंज आता होगा। इसी को ही Elasticity of Demand कहा जाता है, क्योंकि इसका नाम ही शो कर रहा है इलास्टिसिटी, मतलब इलास्टिक। इलास्टिक का की प्रकृति या नेचर क्या होता है, वो खींचता है, है ना, और उसको जब हम छोड़ देते हैं तो वो अपनी जगह पर सिकुड़ जाता है। इसी तरह से डिमांड भी काम करता है। जब प्राइस बढ़ जाती है तो डिमांड क्या हो जा रही है, कम हो जा रही है, और प्राइस जब कम हो जा रही है तो डिमांड बढ़ जा रही है। इसी को ही Elasticity of Demand कहा जाता है। इसमें इंपॉर्टेंट थिंग्स क्या-क्या हैं, इसमें सबसे पहली बात है कि इकोनॉमिक वेरिएबल्स पर महत्वपूर्ण, इस पर महत्वपूर्ण तरीके से वेरिएबल्स की चर्चा की गई है। और दूसरी बात है कि इलास्टिसिटी में परिवर्तन, है ना, तो जो परिवर्तन यहाँ दर्शाया जा रहा है इलास्टिसिटी में कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है, इसके महत्व को इसमें, इसके मीनिंग में यहाँ पर बताया गया है। इसी को ही Elasticity of Demand कहा जाता है। अब इसका मीनिंग समझने के बाद हम इसकी कुछ डेफिनेशंस को देखते हैं। तो सबसे पहले जो डेफिनेशन है वो प्रोफेसर मार्शल ने दी है, क्योंकि ये क्लासिकल इकोनॉमिस्ट हैं, परंपरागत अर्थशास्त्री हैं और बहुत पुराने हैं, और इन्होंने ही मांग के नियम को बहुत अच्छी तरीके से अर्थशास्त्र में समझाया है। तो इनकी डेफिनेशन के अनुसार कहा गया है कि Elasticity of Demand क्या है कि जब बाजार में या मार्केट में प्राइस में यदि गिरावट हो जाती है तो उसके फलस्वरूप डिमांड की जो क्वांटिटीज हैं या मात्रा हैं उनमें अधिक अधिकताई हो जाएगी, वो अधिक हो जाएँगी या तो वो कम हो जाएँगी। तो ये किस परसेंटेज से चेंज हो रही हैं, किस अनुपात से चेंज हो रही हैं, इसी को ही मांग की लोच कहा जाता है। इसमें मुख्य थिंग क्या है, इंपॉर्टेंट थिंग्स क्या है, इसमें दो चीज़ों को इन्होंने इंपॉर्टेंस दिया है, एक तो प्राइस को और इकोनॉमिक वेरिएबल्स को, क्योंकि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगी तो निश्चित रूप से व्यक्ति की आय में भी कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा, है ना। प्राइस बढ़ने पर जो गरीब तक तबके के लोग हैं, जो मध्यम वर्गीय परिवार हैं, वो चीज़ों को खरीद नहीं पाएँगे अच्छी तरीके से, और जो अमीर वर्ग है उनको कोई भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या मांग की लोच और जो प्राइस इफेक्ट है या कीमत प्रभाव है वो एक ही बात है? तो नहीं, एक ही बात नहीं है।
क्योंकि हम जानते हैं कि Elasticity of Demand क्या होती है, relative change in price and demand. ये प्राइस और डिमांड के रिलेशनशिप को दर्शाने का काम करती है, अपोजिट रिलेशनशिप को दर्शा रही है। और प्राइस इफेक्ट क्या होता है, absolute change in price and demand. हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे इकोनॉमिक जो वेरिएबल्स हैं उनको घटा बढ़ाकर हम प्राइस के चेंजेस का पता लगा सकते हैं। तो ये डिफरेंस जो है वो दोनों में समझना हमको जरूरी है। इसके बाद आ जाते हैं प्रोफेसर बेनहम की परिभाषा पर। प्रोफेसर बेनहम का क्या कहना है, प्रोफेसर बेनहम इस परिभाषा में कह रहे हैं कि जो मांग की लोच है वो पर्टिकुलर टाइम में मांगी गई क्वांटिटी है। मांग की जितनी भी मात्राएं हम मांग रहे हैं, यूज करने के लिए जितनी भी थिंग्स या गुड्स हम मांग रहे हैं, उसकी क्वांटिटी को ही Elasticity of Demand कहा जाता है। इसके बाद हम देखेंगे कि Elasticity of Demand या मांग की लोच कितने प्रकार की होती है, तो तीन प्रकार की होती है। पहले प्रकार की होती है प्राइस Elasticity of Demand, जिसको कीमत लोच कहा जाता है। दूसरी होती है इनकम Elasticity of Demand, जिसको आय लोच कहा जाता है। और तीसरे प्रकार की होती है क्रॉस Elasticity of Demand, जिसको आड़ी या तिरछी लोच कहा जाता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, factor determining the elasticity of demand, है ना। तो सबसे पहला जो कारक है उसको कहते हैं वस्तुगत तत्व या उन्हें कहते हैं गुड्स फैक्टर्स। गुड्स फैक्टर्स जो होते हैं वो, अ, इन चीजों पर डिपेंड करते हैं। सबसे पहला होता है नेचर ऑफ कमोडिटीज, वस्तु की प्रकृति कैसी है, है ना, वस्तु का व्यवहार कैसा है, वो कैसा व्यवहार प्रदर्शित कर रही है। दूसरा होता है कंपलसरी आइटम्स। कंपलसरी मतलब जो आवश्यक है हमारे लिए, जैसे एग्जाम्पल के रूप में अनाज है, नमक है। अनाज को हम भोजन के रूप में लेते हैं क्योंकि वो हमारे जी-, जीवित रहने के लिए ज़रूरी है। नमक जो है भोजन के स्वाद को बढ़ाने का काम करता है और ये कंपलसरी आइटम्स में आता है। इसके बाद आता है लग्जरी आइटम्स। लग्जरी आइटम्स जैसे शराब है, सोना चांदी है, इनसे हम अपनी विलासिता को प्रदर्शित करते हैं, अपनी शान शौकत को प्रदर्शित करते हैं। तो ये जो ऐसी, ऐसे आइटम्स हैं, ये ऐसे आइटम्स हैं जो वस्तु की प्रकृति को दर्शा रहे हैं, है ना। जिनकी ज़्यादा इनकम होगी तो वो लग्जरी आइटम्स को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे। इसके बाद है, उम, कॉम, अ, कंफर्टेबल आइटम्स। कंफर्टेबल आइटम्स जो है जैसे दूध है, घी है, फल है, ये ऐसे आइटम्स हैं यदि इनकी बढ़ोतरी ज़्यादा हो जाए तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कम हो जाए तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ऐसे आइटम्स जो है वो वस्तुगत तत्व या गुड्स फैक्टर्स जो है वो नेचर ऑफ कमोडिटीज़ के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद जो दूसरा है इसमें वो है स्थानापन्नों का होना या एग्जिस्टेंस ऑफ सब्स्टिट्यूट्स। जैसे चाय के बदले कॉफ़ी का होना, मान लीजिए बाजार में चाय की कीमत बढ़ जा रही है और चाय को पीने वाले लोग जो है अब इसके कारण कॉफ़ी को नहीं खरीद पा रहे, तो कॉफ़ी के बदले में वो क्या करेंगे, चाय का यूज़ करना शुरू कर देंगे, है ना। तो इसे, इसे हम कह सकते हैं कि हम किसी एक चीज के बदले दूसरी चीज को सब्स्टिट्यूट के रूप में यूज कर रहे हैं। इसके बाद आता है तीसरे नंबर पे वस्तु का विभिन्न प्रयोग या अल्टरनेटिव यूजेस ऑफ गुड, जैसे रोशनी या बिजली का यूज जो है हम किन किन चीज़ों के लिए करते हैं, इसका यूज हम भोजन को पकाने के लिए करते हैं, इसका यूज हम फैन को चलाने के लिए करते हैं, और भी दूसरे जो यूजेस हैं वो इलेक्ट्रिसिटी से, इलेक्ट्रिसिटी से करते हैं। तो जो रोशनी का यूज है वो विभिन्न प्रकार की, मतलब एक वस्तु का कई रूपों में जब हम प्रयोग करते हैं उसे ही अल्टरनेटिव यूजेस ऑफ गुड्स कहा जाता है। उसके बाद जो आता है उसे कहते हैं वस्तु का उपयोग स्थगित होना, पोस्टपोनमेंट ऑफ कंजप्शन गुड्स, जैसे जूते और दवाई, इनका यूज हम किसी एक पर्टिकुलर टाइम पर करते हैं। जूते का यूज हम पूरे समय नहीं करते, जब आप कहीं बाहर जाते हो या कहीं फंक्शंस में जाते हो या अपने जॉब के, जॉब के एरिया में जाते हो तभी आप जूते पहन कर जाते हो, है ना। सब जगह तो हम जूते नहीं पहनते। इसी तरह दवाइयाँ भी जो है वो एक पर्टिकुलर टाइम पर ही ली जाती है, हमेशा नहीं ली जाती हैं। तो यह वस्तु के उपयोग स्थगित होने, मतलब एक विशेष टाइम में ही इनका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद आते हैं संयुक्त मांग पर, जिसको जॉइंट डिमांड कहा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल पेन और इंक, पेन के बिना, इंक के बिना पेन चल नहीं सकता, है ना। तो दोनों जो है एक सिक्के के दो पहलू हैं। तो ऐसी जैसे कार और पेट्रोल, कार तो है लेकिन यदि उसमें पेट्रोल नहीं डाला जाएगा तो कार नहीं चलेगी। तो ये संयुक्त मांग के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद दूसरा जो कारक होता है उसको कहते हैं व्यक्तिगत तत्व या सब्जेक्टिव फैक्टर्स। इसके अंतर्गत आता है हैबिट्स ऑफ कंज्यूमर्स, कैसी आदतें हैं उपभोक्ताओं की, कैसी आदत वो प्रदर्शित करे। जैसे मान लीजिए किसी उपभोक्ता की आदत सिगरेट पीने की है या शराब पीने की है, तो मान लीजिए सिगरेट या शराब की कीमत बढ़ भी जाए तो उपभोक्ता क्या करेगा, उसको यूज करेगा, उसको खरीदेगा। क्यों? क्योंकि उसकी ये क्या है, आदत है, ये हैबिट बन गई है। इसके बाद दूसरा आता है इनकम ऑफ कंज्यूमर्स। जैसे मान लीजिए कि कम इनकम वालों की जो Elasticity of Demand है वो कैसी रहेगी, बढ़ी हुई रहेगी, और ज़्यादा इनकम वालों की Elasticity of Demand जो है वो लेस देन रहेगी, क्योंकि उनको वस्तुओं को खरीदने पर ज़्यादा, जो उन, उनको ज़्यादा प्रभाव जो है उन पर प्राइस का, प्राइस इफेक्ट का नहीं पड़ता है। अब सब्जेक्टिव फैक्टर्स में तीसरे नंबर पर आता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग स्टैंडर्ड, व्यक्तियों के रहने का स्तर कैसा है। फॉर एग्जाम्पल कम आय वाले का, का जो जीवन स्तर है, यदि प्राइस बढ़ जाती है तो प्राइस इफेक्ट जो है वो उस पर अधिक प्रभाव पड़ेगा। यदि अमीर वर्ग है, ज़्यादा सैलरी कमा रहा है, तो उस पर प्राइस इफेक्ट जो है वो कम असर डालती है। ठीक है, इसके बाद आते हैं अगले पॉइंट पर, शेयर इन टोटल एक्सपेंडिचर्स, व्यय की राशि, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल हम अपनी इनकम को कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, किन किन चीज़ों को खरीदने में हम कितना पैसा जो है वो ज़्यादा खर्च करते हैं। जैसे दिया सलाई, मैच मेकर जो हैं वो सब लोग खरीदते हैं कि नहीं खरीदते हैं, इस बात में हम हम श्योर नहीं है, क्योंकि बहुत कम लोग होंगे जो मैच मेकर खरीदते होंगे और बहुत अधिक लोग होंगे जो मैच मेकर नहीं खरीदते होंगे, है ना। तो ऐसे इनकम जिनको हम जब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो किस चीज़ पर कितना हम व्यय कर रहे हैं इस चीज़ पर डिपेंड करता है। फिर होता है क्लास ऑफ बायर्स, मतलब जो खरीदार है उनका क्लास क्या है, उनका वर्ग क्या है। जैसे अमीर वर्ग पर जो प्राइस इफेक्ट है उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, कम प्रभाव पड़ेगा, और गरीब वर्ग पर प्राइस इफेक्ट का अधिक प्रभाव पड़ेगा। और जो बायर्स हैं, बेचने वाले हैं, चाहे वो आ, मतलब कम सामान रखने वाला बायर्स हो या अधिक सामान रखने वाला बायर्स हो, अमीर वर्ग को इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसके बाद तीसरा आता है तत्व जिसे कहते हैं सामाजिक तत्व या सोशल फैक्टर्स। सोशल फैक्टर के अंतर्गत आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन और ऑफ नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय का वितरण वितरण जो है वो किस तरीके से सरकार कर रही है, क्योंकि राष्ट्रीय आय में बिजनेस का, पूरे देश के बिजनेस का और जितने भी कार्य किए जाते हैं बिजनेस के रूप में, उनका बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो नेशनल इनकम को दिया जाता है, वो सरकार को दिया जाता है। और सरकार जो है वो इस इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो किस तरीके से करती है, ये सोसाइटी पर असर करता है, प्रभाव डालता है। इसके बाद आता है राशनिंग सिस्टम। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को राशन की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है, लेकिन उसको मनचाही क्वांटिटी नहीं मिल पा रही सामान की, है ना, तो ये भी एक तरीके से कहीं ना कहीं व्यक्ति को इफेक्ट कर रहा है, उस पर प्रभाव डाल रहा है। उसके बाद आते हैं चौथे पॉइंट पर जिसको कहते हैं प्राइस फैक्टर। प्राइस फैक्टर के अंतर्गत आते हैं जनरल प्राइस लेवल, सामान्य रूप से कीमत जो स्तर है वो क्या डिसाइड किया गया है किसी वस्तु पर, ये भी इफेक्ट डालता है आ, मांग की लोच पर। इसके बाद आते हैं इफेक्ट ऑफ टाइम, जो यदि कम समय के लिए किसी वस्तु का मूल्य बढ़ रहा है तो इसका कोई भी प्रभाव किसी वर्ग पर नहीं पड़ेगा, लेकिन यदि किसी वस्तु का मूल्य लॉन्ग टर्म के लिए बढ़ जाए तो निश्चित रूप से अधिक प्रभाव किस पर पड़ेगा, गरीब या मध्यम वर्ग पर पड़ेगा, बल्कि अमीर वर्ग पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो अब इस इन सब चीजों को समझने के बाद आपको Elasticity of Demand अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी।